Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है last five months current affairs. इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पिछले पाँच महीनों की इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस के बारे में। और फ्रेंड्स यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे टॉप हंड्रेड एमसीक्यूज़ को। तो 2024 के फ्रेंड्स हम बात करने वाले हैं टॉप हंड्रेड एमसीक्यूज़ जो कि आपके आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो फ्रेंड्स सभी एमसीक्यूज़ हमारे बहुत इंपॉर्टेंट है, अच्छे से हम डिस्कस करेंगे, तो वीडियो में शुरू से अंत तक पूरा बने रहें। तो आइए फ्रेंड्स आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसे मार्क करें। Who was the eleventh chief minister of Bihar among the Bharat Ratna 2024 awardees. 2024 में देखिए जितने भी भारत रत्न पुरस्कार विजेता रहे उनमें से बिहार के ग्यारहवें मुख्यमंत्री कौन थे? Right answer is Karpoori Thakur. एक और बात याद रखेंगे कि कर्पूरी ठाकुर जो हैं इनको ये अवार्ड मिला है, देखिए पॉस्थ्यूमसली जो है उनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है, यानी मरणोपरांत मिला है इन्हें ये अवार्ड। बात करते हैं 2024 में कितने पर्सनालिटीज़ हैं इनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया, तो याद रखेंगे टोटल पाँच। कौन कौन देखिए, former prime minister Chaudhary Charan Singh ji, इन्हें पॉस्थ्यूमसली मिला है। Former prime minister P V Narasimha Rao, इन्हें भी पॉस्थ्यूमस मिला है। साइंटिस्ट एम एस स्वामीनाथन, इन्हें भी पॉस्थ्यूमस अवार्ड मिला है और ये कहे जाते हैं इंडिया में father of the green revolution. इसके अलावा बिहार के chief minister Karpoori Thakur posthumously award मिला है इन्हें। और लाल कृष्ण आडवाणी जी जो कि सातवें डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं हमारे इंडिया के, इन्हें भी मिला है भारत रत्न अवार्ड। तो टोटल पाँच लोग हैं जिनको देखिए भारत रत्न से सम्मानित किया गया है। तो ये पांचों नाम आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट हैं। फ्रेंड्स अगर हम बात करें भारत रत्न के बारे में तो भारत रत्न जो है इंडिया का हाईएस्ट देखिए सिविलियन ऑनर है, यानी भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। इस अवार्ड की शुरुआत कब हुई थी? 1954 में। इसमें एक सर्टिफिकेट दिया जाता है, एक पीपल की शेप का एक मेडल देखिए इसमें दिया जाता है। और कोई भी इसमें मॉनेटरी ग्रांट यानी अगर बात करें कोई भी मौद्रिक अनुदान जो है इसमें नहीं दिया जाता। कई बार एक क्वेश्चन भी देखिए आपके एग्जाम में फॉर्म हो जाता है कि क्या भारत रत्न में कोई भी ग्रांट दिया जाता है, तो आपका आंसर सिंपल क्या होगा? नहीं, भारत रत्न में कोई भी देखिए मॉनेटरी ग्रांट यानी कोई भी अमाउंट नहीं दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which country conduct a joint naval exercise with the US, Australia and Japan from seventh April. So देखिए किस देश ने अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान के साथ में एक संयुक्त नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया? तो ये नौसैनिक अभ्यास आयोजित किया था किसने? फिलीपींस देश ने। चार कंट्रीज़ ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, फिलीपींस, यूएस, ऑस्ट्रेलिया और जापान। सेकेंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि ये जो एक्सरसाइज है कहाँ पे हुई थी? साउथ चाइना सी में। क्यों करी गई थी एक्सरसाइज? तो देखिए जो एशिया पैसिफिक रीजन है, एशिया प्रशांत क्षेत्र है, वहाँ पे चाइना का जो प्रभाव बढ़ रहा उसका मुकाबला करने के लिए ही एक्सरसाइज की गई थी।
अगला क्वेश्चन है an uncommon love the early life of Sudha and Narayan Murthy, ये बुक किसने लिखी है? सो बुक का नाम याद रखेंगे एन अनकॉमन लव, और इस बुक के ऑथर कौन है? चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी। सो ये बुक लिखी है चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी ने। इस बुक में सुधा मूर्ति और नारायण मूर्ति जी की लाइफ के बारे में जो उनके सेक्रीफाइसेस रहे हैं देखिए अपनी पावरफुल और लास्टिंग मैरिज को बनाने के लिए, उसके बारे में बताया गया है। नारायण मूर्ति जी की बात करें, इन्होंने इन्फोसिस की शुरुआत करी थी 1981 में। इनको कहा जाता है father of the Indian IT sector. Next question, in February 2024 who became the first Indian citizen to receive an honorary knighthood from UK King Charles third? तो यूनाइटेड किंगडम के जो किंग्स चार्ल्स थर्ड हैं उसे मानद नाइटहुड प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? फर्स्ट इंडियन बन गए हैं सुनील भारती मित्तल। अच्छा, इनको ये सम्मान क्यों दिया गया है? इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच के जो बिजनेस संबंध है, व्यापारिक संबंध है, उनको बढ़ावा देने में जो उनका कंट्रीब्यूशन रहा उसको मान्यता देते हुए उनको ये सम्मान दिया गया है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। In May 2024 which country has signed 20 year power deal with Adani Green Energy for wind stations? किस देश ने देखिए पवन स्टेशंस के लिए अडानी ग्रीन एनर्जी के साथ 20 वर्ष का बिजली समझौता किया है? तो ये समझौता किया है किसने? श्रीलंका ने। श्रीलंका की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ की कैपिटल श्री जयवर्धनेपुरे कोट्टे और कोलंबो है। करेंसी है यहाँ की श्रीलंकन रुपी। प्रेसिडेंट है रानिल विक्रमासिंघे और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर कौन है? Dinesh Gunawardena. Next question, Vladimir Putin was sworn in as a president of the Russian Federation for the fifth time. पांचवी बार देखिए रशिया के प्रेसिडेंट बन गए हैं व्लादिमीर पुतिन। रशिया के प्रेसिडेंट जो है उनका कार्यकाल क्या है? तो छः साल का कार्यकाल होता है रशिया के प्रेसिडेंट का। रशिया की अगर बात करें तो कैपिटल यहाँ की मॉस्को है, करेंसी रूबेल है, प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन बने हैं और प्राइम मिनिस्टर हैं यहाँ के मिखाइल मिशुस्तिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the dash joint group of customs meeting between India and Bhutan held in Leh Ladakh. So India और भूटान के बीच में एक संयुक्त सीमा शुल्क समूह की बैठक हुई। ये बैठक कहाँ पे हुई? याद रखेंगे लेह लद्दाख में। और बात करें इसका कौन सा एडिशन हुआ है, तो इस बार हुआ है इसका फिफ्थ एडिशन। इस मीटिंग में इंडिया की तरफ से कौन थे? तो इसमें थे इंडिया की तरफ से सुरजीत भुजबल और भूटान की साइड से थे सोनम जामसू। भूटान की अच्छा अगर हम बात करते हैं तो देखिए इंडिया की ये नेबरिंग कंट्री है भूटान। कैपिटल यहाँ की है थिम्पू, करेंसी है यहाँ की नगुलट्रम और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं शेयरिंग तोबगे।
इसके बाद अगला क्वेश्चन है, Asian Development Bank has appointed whose as its country director for India. So ADB ने बात करें भारत के लिए किसे अपना देश निदेशक नियुक्त किया है? राइट आंसर इज मियो ओका को अपॉइंट किया है एडीबी ने। एडीबी जो है इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन्थ दिसंबर 1966 में। हेडक्वार्टर है इसका फिलीपींस में। प्रेसिडेंट है मसात्सुकु असाकावा, वाइस प्रेसिडेंट है अशोक लवासा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian Coast Guard has signed an MOU with which company for the supply of indigenous marine grade steel. So जो हमारा भारतीय तटरक्षक बल है उन्होंने स्वदेशी समुद्री ग्रेड स्टील की आपूर्ति के लिए किस कंपनी के साथ में किया है एमओयू साइन? तो इंडियन कोस्ट गार्ड ने ये एमओयू साइन किया है जिंदल स्टील एंड पावर के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what are the positions of Mumbai and Delhi among the top 50 richest cities in the world. दुनिया के देखिए जो सबसे 50 अमीर शहर हैं उसमें मुंबई और दिल्ली का स्थान क्या है? तो मुंबई को रैंक मिली है ट्वेंटी फोर्थ और दिल्ली को इसमें रैंक मिली है thirty seventh. Top 50 richest cities में नंबर 1 पे देखिए कौन सी सिटी है? न्यूयॉर्क सिटी है। ये जो रैंकिंग आई है इसको रिलीज़ किया है किसने? हेनले एंड पार्टनर्स और न्यू वर्ल्ड हेल्थ ने। क्लियर है फ्रेंड्स यहाँ तक? बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। देखिए, which state government has launched Pirul Lao Paise Pao campaign to contain the raging forest fire in the state. Campaign का नाम है पिरुल लाओ पैसे पाओ कैंपेन। इस कैंपेन को देखिए शुरू किया है किसने? उत्तराखंड गवर्नमेंट ने इसको स्टार्ट किया है। क्या है देखिए कैंपेन, तो इसके तहत जो पिरुल है, पिरुल किसे कहते हैं? पाइन ट्री लीव्स, जो चीड़ के पेड़ की पत्तियां हैं उसे कहते हैं हम पिरुल। इसमें देखिए जो वहाँ के लोकल यूथ और विलेजर्स हैं वो कलेक्ट करेंगे ड्राई पिरुल, यानी जो सूखे पिरुल हैं उनको कलेक्ट करेंगे और उसको जो भी, अ, डेजिग्नेटेड सेंटर बनाए होंगे, कलेक्शन सेंटर, वहाँ तक उनको ले जाएंगे। अब ये पिरुल ले जाने के जो भी वो इकट्ठा करके ले जाएंगे उसके बदले उनको अमाउंट भी दिया जाएगा, वो अमाउंट उनके बैंक में डायरेक्ट ट्रांसफ़र किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Sangeet Sivan passed away recently at the age of 61, who was he? कौन थे संगीत सिवन जिनका निधन हुआ? तो ये फिल्म मेकर थे। इसके बाद देखिए the renowned Urdu literature and academician जिनका नाम है शेख अब्दुल रसलाम अब्दुल रज्जाक, इनका भी 83 वर्ष की आयु में निधन हुआ। क्वेश्चन में हम लोगों से पूछा गया है कि कौन से ईयर में उन्हें मिला था Sahitya Akademi award for Urdu literature. Sahitya Akademi award इन्हें मिला था 2004 में। ये क्वेश्चन भी बन सकता है कि ये कौन थे, मतलब इनका संबंध किस फील्ड से था, तो ये पोएट थे, यानी लिटरेचर से संबंध है इनका। और इनको 2004 में जो साहित्य अकादमी अवार्ड मिला था वो मिला था इनके शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन शिकस्त बटन के दरमिया के लिए।
चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following company has launched the complete home loan facility. So यहाँ बात करें कि कौन सी कंपनी है जिसने शुरू किया है द कंप्लीट होम लोन सुविधा। तो इस कंपनी को देखिए शुरू किया है किसने, L and T finance limited, Larsen and Toubro जो फाइनेंस लिमिटेड कंपनी है उन्होंने शुरू करा है the complete home loan facility को।
Next question, India and Netherlands organised which round of foreign office consultations in the Hague. So Bharat और नीदरलैंड ने देखिए हेग में विदेश कार्यालय परामर्श के किस दौर का आयोजन किया है? तो ये आयोजन किया था इन्होंने ट्वेल्थ, जो है, ट्वेल्थ राउंड हुआ था इस कंसल्टेशन का जो कि इंडिया और नीदरलैंड्स के बीच में हुआ। सो इसका मेन उद्देश्य क्या था कि इंडिया और नीदरलैंड के बीच के जो बायलेटरल टाइज हैं यानी द्विपक्षीय संबंध हैं उनको मजबूत करना। इंडिया को इसमें लीड किसने किया था? तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के जो सेक्रेटरी हैं पवन कपूर, उन्होंने जो है इसमें इंडिया को लीड किया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what is India's rank in world press freedom index 2024? So question देखिए पूछा गया है कि जो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक आई है उसमें भारत का स्थान क्या है? तो इंडिया को इसमें देखिए रैंक मिली है वन फिफ्टी नाइन्थ। और बात करते हैं इस इंडेक्स में टॉप कौन सी कंट्री रही है, तो नॉर्वे नंबर वन पे रही, सेकंड नंबर पे रही डेनमार्क, सबसे लास्ट पोजीशन पे रही कौन सी कंट्री, एरिट्रिया। और इस इंडेक्स को देखिए किसने रिलीज़ किया है, रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, what percent of seat have been reserved for women in the bar association committee by the Supreme Court. तो सुप्रीम कोर्ट के द्वारा देखिए बार एसोसिएशन समिति में महिलाओं के लिए कितने प्रतिशत सीटें आरक्षित की गई हैं? सो महिलाओं के लिए की गई हैं 33% सीट रिजर्व की गई हैं। सुप्रीम कोर्ट के बारे में थोड़ा सा बात करें, सुप्रीम कोर्ट जो है इंडिया का हाईएस्ट देखिए जुडिशियल कोर्ट है। इसको स्टेबलाइज किया गया था under the regulating act of 1773। और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो ये एग्जिस्टेंस में आया था ट्वेंटी एट ऑफ January 1950 को। इंडिया के पहले चीफ जस्टिस कौन थे? सो हरीलाल जेकुसुंदास कानिया जो हैं पहले चीफ जस्टिस थे भारत के। और करंट चीफ जस्टिस कौन है? धनंजय यशवंत चंद्रचूड़। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which insurance company has unveiled its latest campaign जिसका नाम है नो झंझट लाइफ इंश्योरेंस फटाफट। तो ये जो कैंपेन है देखिए इसका अनावरण किसने किया है? तो इस कैंपेन को शुरू किया है H D F C life insurance ने।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, who appointed as a president of GST appellate tribunal for 4 years. So 4 वर्षों के लिए बात करते हैं, जीएसटी अपीलीय न्यायाधिकरण के अध्यक्ष कौन अपॉइंट हुए हैं? तो इस पद पर अपॉइंट किए गए हैं Sanjay Kumar Mishra. Next question, RBI has approved the reappointment of Atanu Chakraborty as a part time chairman of which bank for 3 years. So बात करते हैं, देखिए आरबीआई ने 3 साल के लिए किस बैंक के अंशकालिक अध्यक्ष के रूप में अतानु चक्रवर्ती की पुनः नियुक्ति को मंजूरी दे दी है? तो ये कौन से बैंक में अपॉइंट हुए हैं? HDFC bank. फ्रेंड्स, अगर एचडीएफसी बैंक की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी अगस्त 1994 में। इसके फाउंडर थे हसमुख भाई पारेख। हेडक्वार्टर है इसका मुंबई में। एमडी सीईओ हैं शशिधर जगदीशन। चेयरमैन फिर से अपॉइंट हुए हैं अतानु चक्रवर्ती और बैंक की टैगलाइन है we understand your world. Friends, अगर आप देखिए अपने किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी करना कर रही हैं और उसके लिए आप एक बेहतरीन जो है वो, अ, current affairs की बुक, अ, परचेज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमारी eBooks को बाय कर सकते हैं। आपको हर एक तरीके से eBOOK मिली है, चाहे आप मंथली देखना चाहें, जैन टू अप्रैल की eBOOK भी अवेलेबल है जिसमें सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस दिए गए हैं आपके एग्ज़ाम के लिए। सभी eBooks आपको देखिए अवेलेबल मिल जाएंगी हमारी वेबसाइट से। वेबसाइट का लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Who has been appointed as the MD of Raymond for 5 years? 5 वर्षों के लिए रेमंड के एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इस पद पर अपॉइंट हुए हैं गौतम हरि सिंघानिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कैरोल, अ, फुर्तादो ये भी हाल ही में किस स्मॉल फाइनेंस बैंक की बनी है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर? सो इनका नाम है कैरोल, अ, फर्टाडो और ये अपॉइंट हुई हैं उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक की कार्यकारी निदेशक। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट फरवरी 2017 को और फ्रेंड्स इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बेंगलोर, कर्नाटका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the rank of India in international IP index 2024? देखिए जो अभी इंटरनेशनल इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी इंडेक्स आई है उसमें इंडिया को रैंक कौन सी मिली है? फोर्टी सेकेंड। इस इंडेक्स में नंबर 1 पे रही है यूनाइटेड स्टेट्स और इस बार इसका एड कौन सा एडिशन जारी हुआ है? ट्वेल्थ एडिशन। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन है देखिए, which of the following statement is correct about the status of leopard in India report. तो अगर हम इंडिया में बात करें, अ, लेपर्ड्स के स्टेटस की एक रिपोर्ट देखिए आई है, उसमें इसकी, उसके अकॉर्डिंग इनमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? पहला स्टेटमेंट देखिए कहा गया है फ्रॉम 2018 टू 22 जो लेपर्ड्स की संख्या है वो 2000 से भी ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है। सेकेंड स्टेटमेंट कहा गया है कि जो लेपर्ड्स की सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन है वो कहाँ रिकॉर्ड की गई है? मध्य प्रदेश में। अब अगर बात करें कि इनमें से देखिए कौन सा स्टेटमेंट सही है, तो हमारा जो ऑप्शन नंबर सेकंड है वो बिल्कुल सही है। ऑप्शन बी यहाँ पे सही होगा क्योंकि दूसरी स्टेटमेंट ही बिल्कुल सही है। पहली स्टेटमेंट में जो कहा गया है कि 2018 से 2022 की बात करें तो लेपर्ड्स की संख्या 1000 से ज़्यादा बढ़ी है, 2000 से नहीं। ठीक है, पहली बात। इस टाइम भारत में लेपर्ड्स की संख्या कहाँ तक पहुँच गई है? 13,874 तक। और इंडिया की इंडिया में हाईएस्ट पॉपुलेशन कहाँ पे है लेपर्ड्स की? मध्य प्रदेश में। ये जो रिपोर्ट आई थी status of leopards in India, इस रिपोर्ट को किसने रिलीज़ किया? ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। तो हमारे जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं भूपेंद्र यादव, इन्होंने जो है इस रिपोर्ट को जो है इशू किया है। अगला क्वेश्चन है, national birth defect awareness month 2024 was launched by whom? राष्ट्रीय जन्म दोष जागरूकता माह किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो फ्रेंड्स इसे शुरू किया था किसने? नीति आयोग ने। नीति आयोग के मेंबर हैं डॉक्टर वी के पॉल, जिन्होंने जो है इसे लॉन्च किया था। और इस बार इसकी थीम क्या रही? Breaking barriers, inclusive support for children with birth defects. Next बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। Former prime minister Brian Mulroney passed away recently at the age of 84. He was the prime minister of which country? So पूर्व प्रधानमंत्री ब्रायन मुलरोनी की बात करें, जिनका भी देखिए हाल ही में निधन हुआ, ये किस देश के प्रधानमंत्री थे? Right answer is Canada. Next question है, Maruti Suzuki India has partnered with which bank for dealer financing solutions? So Maruti Suzuki India ने देखिए डीलर वित्त पोषण समाधान के लिए किस बैंक के साथ में जो है पार्टनरशिप करी है? तो इन्होंने पार्टनरशिप करी है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ। आगे बढ़ते हैं देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, who has been appointed as the chairperson and independent director of PayU Prime Payments Private Limited? तो जो पेयू पेमेंट्स प्राइवेट लिमिटेड है देखिए उसकी अध्यक्ष और स्वतंत्र निदेशक के रूप में अपॉइंट हुई हैं रेणु सूद कर्नाड। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अजय कामवाल देखिए अभी किस स्मॉल फाइनेंस बैंक के बने हैं एमडी और सीईओ? सो देखिए इनका नाम है अजय कानवाल और ये अपॉइंट हुए हैं जन स्मॉल फाइनेंस बैंक के बने हैं ये एमडी और सीईओ, यानी रीअपॉइंट हुए हैं, फिर से इनको नियुक्त किया गया है।
अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as the director general of national security guard. So friends, बात करें यहाँ पे जो राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड है देखिए उसके डायरेक्टर जनरल कौन अपॉइंट हुए हैं? Nalin Prabhat. National security guard जो है इसको ब्लैक कैट्स के नाम से भी जो है इसे जाना जाता है। इसकी स्थापना हुई थी 16 अक्टूबर 1984 को और हेडक्वार्टर इसका लोकेटेड है न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which country has the world third largest mosque and Africa's largest mosque been inaugurated. ये दुनिया की तो देखिए तीसरी सबसे बड़ी मस्जिद है, लेकिन अगर अफ्रीका की बात करें तो अफ्रीका की ये सबसे बड़ी मस्जिद और इसका उद्घाटन किस देश में किया गया है? तो अफ्रीका की सबसे लार्जेस्ट मॉस्क जो है इसे इनॉग्रेट किया गया है कहाँ पे? अल्जीरिया में। सो अल्जीरिया के जो प्रेसिडेंट हैं अब्देल मजीद तेबोने, इन्होंने जो है इस मॉस्क को इनॉग्रेट किया है। Next question, National Industrial Corridor Development Corporation Limited has signed an MOU with which IIT to enhance the development of greenfield smart cities. So NICDS ने देखिए जो ग्रीनफील्ड स्मार्ट सिटीज़ हैं उनके विकास को बढ़ाने के लिए किस आईआईटी के साथ में किया है समझौता? तो इन्होंने किया है आईआईटी मद्रास के साथ में समझौता। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं, union minister of state Rajeev Chandrasekhar has launched the investor information and analytic platform. It is developed by which IIT? So देखिए जो हमारे राज्य मंत्री हैं राजीव चंद्रशेखर, इन्होंने अभी एक इन्वेस्टर इंफॉर्मेशन एनालिटिक प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया। इस प्लेटफॉर्म को किस आईआईटी ने डेवलप किया है? सही आंसर है इसे डेवलप किया है आईआईटी मद्रास ने। इसके बाद देखिए, how many astronauts have been named for India's first manned space mission. India का जो पहला देखिए मानव युक्त अंतरिक्ष मिशन है जिसको नाम क्या दिया है? गगनयान मिशन। इस मिशन के लिए कितने अंतरिक्ष यात्रियों को नामित किया गया है? सो चार एस्ट्रोनॉट्स को जो कि इसके लिए नामित किया गया है, इनके नाम याद रखने हैं। Group captain Prashanth Balakrishnan, group captain Ajit Krishnan, group captain Angad Pratap and wing commander Shubhanshu Shukla. तो ये चार एस्ट्रोनॉट्स हैं जिनको इस मिशन के लिए नामित किया गया है और ये मिशन कब लॉन्च होगा? 2025 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की देखिए जो पहली वैदिक क्लॉक है इसे मध्य प्रदेश के कौन से शहर में इनॉग्रेट किया गया? सो वर्ल्ड की पहली वैदिक क्लॉक जो है इनॉग्रेट की गई है मध्य प्रदेश के उज्जैन शहर में। Next question, India's oldest MP Shafiqur Rahman Barq passed away recently at the age of 94. He was related to which political party? So यहाँ बात करें शफीकुर रहमान बर्क की, देखिए इनका भी निधन हुआ है और ये बिलोंग करते हैं कौन सी पार्टी से? समाजवादी पार्टी से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रेसिडेंट द्रौपदी मुर्मू जी ने किसे लोकपाल नियुक्त किया है? सो द्रौपदी मुर्मू जी ने अपॉइंट किया है जस्टिस ए एम खानविलकर को लोकपाल। नेक्स्ट है, who has been appointed as the director of NTPC. So NTPC के डायरेक्टर यानी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Right answer is Ravindra Kumar. NTPC जो है इसका पूरा नाम है नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन। इसकी स्थापना हुई थी सेवेंथ ऑफ नवंबर 1975 को और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन है, India and which country sign the MOU on cooperation in the field of sharing successful digital solutions. So Bharat और किस देश ने सफल डिजिटल समाधान साझा करने के क्षेत्र में सहयोग पर समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये समझौता किया है किसने? इंडिया और क्यूबा ने। अब देखो ये जो पार्टनरशिप करी है इसमें इंडिया की तरफ से कौन थे? तो इंडिया की तरफ से थे मेती के सेक्रेटरी श्री एस कृष्णन और इसमें उनके जो काउंटर पार्ट यानी क्यूबा की साइड से कौन थे? Mister Wilfredo Gonzalez Vidal. Next है, India and which country have agree to jointly fund scientific research project in the field of health, decarbonised hydrogen, marine sciences and applied mathematics. So Bharat और किस देश ने देखिए स्वास्थ्य, डीकार्बनाइज्ड हाइड्रोजन, समुद्री विज्ञान, गणित के क्षेत्र में संयुक्त रूप से वैज्ञानिक अनुसंधान परियोजनाओं को निधि यानी फंड देने के लिए सहमति व्यक्त करी है। तो सही आंसर है यहाँ पे फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल है पेरिस और करेंसी है यहाँ की यूरो। प्रेसिडेंट है यहाँ के Emmanuel Macron. Next question, who is the chief architect of the construction of Ayodhya Ram temple? So जो अयोध्या राम मंदिर है इसके निर्माण के मुख्य वास्तुकार कौन है? इनका नाम है चंद्रकांत सोमपुरा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, West Bengal chief minister Mamata Banerjee has inaugurated which edition of the international Kolkata book fair? Paschim Bengal की मुख्यमंत्री हैं ममता बनर्जी, तो इन्होंने अंतर्राष्ट्रीय कोलकाता पुस्तक मेले के किस संस्करण का उद्घाटन किया है? तो कौन सा एडिशन है जिसका इनॉग्रेशन किया है? फोर्टी सेवेंथ। और इस बार इस फेयर की थीम कंट्री कौन सी रही थी? United Kingdom. नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया my school my pride campaign? My school my pride अभियान को किसने शुरू किया है? हिमाचल प्रदेश गवर्नमेंट ने। बात करें इस कैंपेन के बारे में, इसका मेन पर्पस क्या है कि जितने भी वहाँ के गवर्नमेंट स्कूल हैं देखिए वहाँ पे क्वालिटी एजुकेशन लेके आना, बच्चों को ऐसी एजुकेशन प्रोवाइड करना जो उनको हेल्प करे और उनके अंदर एक डेवलपमेंट लेके आए।
नेक्स्ट है which bank has launched money to India application. Money to India app को देखिए लॉन्च किसने किया है? आईसीआईसीआई बैंक ने जो है इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। ये जो एप्लीकेशन है कस्टमर को अलाउ करेगा एनी कैनेडियन बैंक जो है अगर वो इंडिया में किस मनी ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, भेजना चाहते हैं, तो ज़रूरी मतलब वो अपने आईसीआईसीआई बैंक कनाडा से ही ट्रांसफ़र कर सकती हैं। उन्हें अपना बैंक अकाउंट चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, वो डायरेक्टली अपने उसी जो कनाडा में जो उनका बैंक होगा ना वहीं से ही वो जो है, अ, मनी को ट्रांसफ़र कर सकती हैं। नेक्स्ट है दलजीत सिंह चौधरी जो है अभी हाल ही में बने हैं डायरेक्टर जनरल अ, किस फोर्स के? तो ये अपॉइंट हुए हैं सशस्त्र सीमा बल के डायरेक्टर जनरल। सशस्त्र सीमा बल जो है इसकी स्थापना हुई थी 20 दिसंबर 1963 को, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। अगला क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as the CEO of PepsiCo India. So यहाँ हमसे पूछा है पेप्सीको इंडिया के सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? इस पद पर अपॉइंट हुए हैं जागृत कोटेचा। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, what is the name of Indian marathon runner who won a gold medal at the Asian marathon championships 2024। So देखिए इन्होंने एशियन मैराथन चैंपियनशिप में जीता है कौन सा गोल्ड मेडल और इनका नाम क्या है? मान सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है Prabowo Subianto has been elected the president of which country. So Prabowo Subianto जो हैं किस देश के राष्ट्रपति चुने गए हैं? तो ये अपॉइंट हुए हैं इंडोनेशिया के राष्ट्रपति। इंडोनेशिया की बात करें फ्रेंड्स तो, तो ये आप देख सकते हैं लोकेशन, कैपिटल यहाँ की जकार्ता है, करेंसी है रुपया। Next question, which edition of the Milan naval exercise जो कि कहाँ पे हुई? विशाखापट्टनम में। मिलान एक्सरसाइज में काफ़ी सारी कंट्रीज़ ने देखिए पार्टिसिपेट किया था, मल्टीनेशनल एक्सरसाइज है और इसका जो इस बार एडिशन हुआ वो कौन सा था? ट्वेल्थ एडिशन। ये बारहवां एडिशन जो था कहाँ पे हुआ है ये भी याद रखेंगे, विशाखापट्टनम में। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, which IIT professor has developed a sound based anti drone system. ये जो sound based anti drone system है इसे डेवलप किया है किसने? आईआईटी जम्मू के प्रोफेसर ने। ये जो ड्रोन सिस्टम है ये बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव है, बहुत लागत प्रभावी है और यूज़र फ्रेंडली है। ये सिस्टम ड्रोन से जो भी देखिए साउंड एमिट होती है, जो ड्रोन से ध्वनि निकलती है उसको ये पता लगा सकती है और ड्रोन को आइडेंटिफाई करने में भी ये हेल्प करेगा system. Next question, Uttar Pradesh government has increased the grant amount for Mukhyamantri Kanya Sumangala Yojana from 15,000 rupees to how much rupees. So देखिए जो मुख्यमंत्री कन्या सुमंगला योजना के लिए अनुदान राशि थी वो 15,000 रुपये थी, लेकिन उत्तर प्रदेश सरकार ने उसे बढ़ाकर कितना कर दिया है? 25,000 रुपीज़।
Next question, Odisha chief minister Naveen Patnaik has inaugurated the Bagchi Shri Shankar cancer centre and research institute in which city? Odisha के जो चीफ मिनिस्टर हैं नवीन पटनायक, उन्होंने किस शहर में बागची श्री शंकर कैंसर केंद्र और अनुसंधान संस्थान का उद्घाटन किया है? तो इसका उद्घाटन किया है कहाँ पे? भुवनेश्वर शहर में। ये जो सेंटर देखिए इन्होंने जो है इनॉग्रेट किया है, इसमें पेशेंट्स को क्वालिटी ट्रीटमेंट प्रोवाइड किया जाएगा बहुत ही अफोर्डेबल कॉस्ट में। सो मरीजों को देखिए किफ़ायती कीमत पर गुणवत्तापूर्ण इलाज उपलब्ध कराना ही इस सेंटर का उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kavita Chaudhary passed away recently at the age of 67, who was she? कौन थी कविता चौधरी? तो ये फ्रेंड्स एक्ट्रेस थी जिनका अभी निधन हो गया। India's first helicopter emergency medical service will be started from which state? Bharat की पहली देखिए हेलीकॉप्टर आपातकालीन चिकित्सा सेवा किस राज्य से शुरू की जाएगी? तो ये जो सर्विस है शुरू की जाएगी उत्तराखंड स्टेट से। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state government has launched Van Mitra scheme? किस राज्य सरकार ने देखिए वन मित्र योजना शुरू की है? तो हरियाणा की सरकार ने शुरू करी है वन मित्र स्कीम। बात करें क्या है ये स्कीम, इसके तहत देखिए जो वहाँ की कम्युनिटी है उनको एनकरेज किया जाएगा कि वो ट्री प्लांटिंग एक्टिविटीज़ में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें। तो जो भी नॉन फॉरेस्ट एरिया होंगे वहाँ पे पेड़ लगाए जाएंगे और उसके लिए वहाँ की कम्युनिटी को भी इंक्लूड किया जाएगा, शामिल किया जाएगा इस एक्टिविटी में। तो यही इसका मेन उद्देश्य है, लोगों को एनकरेज करना। Next question, with whose collaboration has the Sikkim government launched Sikkim Inspire initiative? तो सिक्किम सरकार ने किसके सहयोग से सिक्किम इंस्पायर पहल शुरू की? तो इसमें इन्होंने किसका सहयोग लिया है? वर्ल्ड बैंक का। Next question, who has been elected as a speaker of the Bihar Legislative Assembly? So Bihar विधानसभा का अध्यक्ष किसे चुना गया है? Answer is Nand Kishore Yadav. Next question है, Panama has officially become the ninety seventh member of the International Solar Alliance. Panama is the country of which continent? तो देखिए अभी आईएसए जो है इसका नाइन्टी सेवेंथ मेंबर कौन बना है? पनामा। और पनामा जो है नॉर्थ अमेरिका कॉन्टिनेंट में आता है। इंटरनेशनल सोलर अलायंस की स्थापना हुई थी थर्टीथ नवंबर 2015 को। हेडक्वार्टर है इसका गुरुग्राम हरियाणा में।
यहाँ तक फ्रेंड्स आपको क्लियर हो रहा है। और फ्रेंड्स मैं आपको फिर से कहूँगी कि जितने क्वेश्चंस हम यहाँ पे कवर कर रही हैं वो सभी आपके आने वाले एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, तो इसलिए इस वीडियो को कंप्लीट देखें और अपने current affairs के क्वेश्चंस को अच्छे से रिवाइज करें। क्वेश्चन है अगला, which country has become the new member of military alliance NATO? So NATO का देखिए अभी नया सदस्य देश कौन सा बना है? स्वीडन। नाटो जो है friends North Atlantic Treaty Organization, इसकी फॉर्मेशन कब हुई थी? 1949 में। नेक्स्ट है the Bharat first Bharat steam boiler expo 2024 was held in which city? पहला देखिए जो भारत स्टीम बॉयलर एक्सपो है ये किस शहर में आयोजित किया गया था? तो इसका आयोजन किया गया था कहाँ पे? आंसर इज गुवाहाटी शहर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the Indian Navy has commissioned its new base at Minicoy island Lakshadweep. भारतीय नौसेना ने देखिए मिनिकॉय आइलैंड लक्षद्वीप में अपना एक नया बेस चालू किया जिसका नाम क्या है? I N S Jatayu. Next, whom did President Draupadi Murmu recently nominate to Rajya Sabha? अभी देखिए राज्यसभा में द्रौपदी मुर्मू जी ने हाल ही में किसे राज्यसभा के लिए मनोनीत किया? सो नॉमिनेट किया गया है किसे? सुधा मूर्ति जी को, जो कि बहुत ही फेमस ऑथर हैं, इनको नॉमिनेट किया है द्रौपदी मुर्मू जी ने। Next question, who has been appointed as a president and managing director for SAP India subcontinent? तो एसएपी भारतीय उपमहाद्वीप के अध्यक्ष और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो फ्रेंड्स यहाँ अपॉइंट कौन हुए हैं? मनीष प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who has won the first prize of National Youth Parliament Festival 2024? So देखिए जो राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव हुआ है उसमें पहला प्राइज़ किसने जीता है? यातिन भास्कर दुग्गल, इन्होंने जीता है इसमें फर्स्ट प्राइज़। और यातिन भास्कर दुग्गल जो है ये बिलोंग करते हैं कि कौन सी स्टेट से? हरियाणा स्टेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is the author of the book जिसका टाइटल है the conspiracy to oust me from the presidency? कौन है इसकी ऑथर? तो गोटाबाया राजपक्षे जो हैं इसके ऑथर हैं। बुक का नाम है the conspiracy to oust me from the presidency. अगला क्वेश्चन है friends, World Homeopathy Day 2024 was celebrated on which day? बात करते हैं विश्व होम्योपैथी दिवस की, ये कब मनाया गया? तो 10 अप्रैल को सेलिब्रेट किया गया है वर्ल्ड होम्योपैथी डे। इस दिन देखिए होम्योपैथी सिस्टम के जो फाउंडर और फादर कहे जाते हैं डॉक्टर क्रिस्टियन सैमुअल हैनेमॉन, इनकी इनको इनका इनको ट्रिब्यूट दिया जाता है, यानी इनको श्रद्धांजलि देने के लिए मनाया जाता है 10 अप्रैल को वर्ल्ड होम्योपैथी डे। 2024 की इसकी थीम याद रखना, होम्यो परिवार वन हेल्थ वन फैमिली।
आते हैं अगले क्वेश्चन पे। Fresh batch of Igla S air defence system has arrived India from which country? So Igla S जो वायु रक्षा प्रणाली है इसका भी एक फ्रेश बैच भारत पहुंचा है किस कंट्री से? तो ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है ये आया है भारत कहाँ से? रशिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which country's army will launch a campaign to collect garbage from Mount Everest? So Mount Everest से कचरा इकट्ठा करने के लिए एक अभियान चलाएगी कौन से देश की सेना? तो ये अभियान चलाएगी नेपाल देश की आर्मी। सो माउंट एवरेस्ट से जो गार्बेज है उसको कलेक्ट करेंगे और इसके लिए पूरी एक बारह मेंबर की टीम बनाई गई है और इस बारह मेंबर की टीम को लीड कौन करेंगे? मेजर आदित्य करकी, जो कि इन्होंने अपना जो जर्नी है उसको शुरू भी कर दिया है फोर्टीन अप्रैल से। नेक्स्ट है, which is the best place in the world to conduct business according to a report. So एक रिपोर्ट के अनुसार देखिए बिजनेस कंडक्ट करने के मामले में बात करें तो बेस्ट प्लेस कौन सी है दुनिया में? सबसे बेस्ट प्लेस है इसमें सिंगापुर। सिंगापुर जो है लगातार सिक्सटीन यानी सोलहवें साल जो है रहा है इस लिस्ट में टॉप पोजीशन पर। उसके बाद डेनमार्क है और थर्ड प्लेस पे कौन सी कंट्री है? यूएसए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Gangu Ramsay passed away recently at the age of 83, who was he? Gangu Ramsay कौन थे जिनका भी निधन हुआ? ये थे cinematographer. Next, Indian Coast Guard Director General Rakesh Pal has inaugurated the Indian Coast Guard Aquatic Centre in which state? So Rakesh Pal जो है उन्होंने किस राज्य में देखिए भारतीय तटरक्षक जलीय केंद्र का उद्घाटन किया है? तो तमिलनाडु में जो है सेंटर को इनॉग्रेट किया गया। तमिलनाडु की बात करते हैं तो तमिलनाडु की स्थापना हुई थी फर्स्ट नवंबर 1956 को, कैपिटल चेन्नई है। सीएम है यहाँ के एम के स्टालिन, गवर्नर है आर एन रवि। राज्यसभा की सीट्स हैं 18, लोकसभा की है 39 और असेंबली सीट्स हैं यहाँ पे 234। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, who is the author of the book जिसका टाइटल है the idea of democracy. The idea of democracy book किसने लिखी है? तो इसके ऑथर हैं सैम पित्रोदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Sumit Nagal becomes the first Indian to win main draw match in Monte Carlo Masters, he is related to which sport? देखिए यहाँ पे बात करें सुमित नागल की, इन्होंने अभी मोंटे कार्लो मास्टर्स में मुख्य ड्रॉ मैच जीता और बने पहले भारतीय। इनका संबंध किससे है? तो टेनिस से जो है इनका संबंध है। अगला क्वेश्चन है, किस कंट्री ने जीता है मेंस हांगकांग सेवेंस 2024 टाइटल्स? तो ये टाइटल जीता है न्यूजीलैंड की टीम ने।
इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की, which country has recently unveiled the world most powerful laser. दुनिया के सबसे देखिए शक्तिशाली लेज़र का अनावरण किया है किस देश ने? रोमानिया कंट्री ने। ये जो लेज़र है ना देखिए ये बेस्ड किस पे है? 2018 में Nobel physics prize winners Gerard Mourou और डोना स्ट्रिकलैंड, तो उनके जो इन्वेंशंस थे उसी पर बेस्ड है ये लेज़र। इसके बाद देखिए नेक्स्ट पूछा गया है which where did the nineteenth annual meeting of secretaries of the security council of SCO member states take place. SCO के जो सदस्य देश हैं उनकी सुरक्षा परिषद के सचिव की 19वीं जो वार्षिक बैठक है ये कहाँ पे हुई है? तो ये बैठक हुई है आपकी कजाकिस्तान में। इस बैठक में देखिए इंडियन कॉन्टीजेंट या इंडियन डेलीगेशन को लीड किया था national security adviser Ajit Doval ने। एससीओ समिट की बात करें 2024 वाला तो देखिए कजाकिस्तान में हुआ। इससे प्रीवियस बात करें 2023 में ये हुआ था इंडिया में और 2022 का समिट हुआ था समरकंद उज्बेकिस्तान में। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, which of the following has launched health tech application Nutri Plus to democratise health monitoring in the country. Nutri Plus जो कि एक हेल्थ टेक एप्लीकेशन है इसे लॉन्च किया है किसने? ब्रिटानिया न्यूट्री चॉइस ने। Former Prime Minister of India Doctor Manmohan Singh retire from the Rajya Sabha. He joined the Rajya Sabha for the first time in October dash. So अभी देखिए राज्यसभा से सेवानिवृत्त हो गए हैं हमारे पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह। पहली बार ये राज्यसभा में कब शामिल हुए थे? अक्टूबर 1991 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, India's first home grown gene therapy for cancer treatment launched by President Draupadi Murmu at which IIT. Cancer के इलाज के लिए देखिए भारत की जो ये पहली घरेलू जीन थेरेपी है, इस थेरेपी को कहाँ लॉन्च किया गया है? आईआईटी बॉम्बे में। नेक्स्ट है, Star Health Insurance has collaborated with which of the following to provide Star comprehensive insurance policy. तो इसके लिए स्टार हेल्थ इंश्योरेंस ने किसके साथ में सहयोग किया है? तो इन्होंने पार्टनरशिप करी है फ़ोनपे के साथ। आते हैं फ्रेंड्स अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे, who has been appointed as a member of the World Bank Economic Advisory Panel by the World Bank Group. तो विश्व बैंक समूह के द्वारा देखिए जो वर्ल्ड बैंक आर्थिक सलाहकार पैनल के सदस्य हैं इसके रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
तो एज अ मेंबर अपॉइंट कौन हुए हैं? राकेश मोहन। बात करें थोड़ा सा वर्ल्ड बैंक के बारे में तो इसकी स्थापना हुई थी 1944 में, हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन में, प्रेसिडेंट हैं Ajay Banga, M D C F O हैं अंशुला कांत, चीफ इकोनॉमिस्ट हैं इंदरमीत गिल, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं राजेश खुल्लर और मेंबर्स कितने हैं? 189। नेक्स्ट क्वेश्चन है अर्नब गोस्वामी, ये भी हाल ही में किस बैंक के बने हैं chief financial officer? Arnab Goswami को अपॉइंट किया गया है पंजाब एंड सिंध बैंक का मुख्य वित्तीय अधिकारी। बात करें पंजाब और सिंध बैंक की तो इसकी फॉर्मेशन हुई थी 24 जून 1908 को, हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में और एम डी सी ओ का नाम है स्वरूप कुमार साहा। चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। तो twenty third world sustainable development summit held in which city? So जो तेईसवां विश्व सतत विकास शिखर सम्मेलन है किस शहर में आयोजित किया गया? तो ये जो सम्मेलन समिट था ये आयोजित किया गया था कहाँ पे? न्यू दिल्ली में। इस समिट को ऑर्गेनाइज किसने किया था? The energy and resources institute ने और इसकी थीम रही थी leadership for sustainable development and climate justice. Next question है tableau of which of the following ministry has won first prize at the Republic Day parade 2024। 2024 में देखिए जो गणतंत्र दिवस की परेड हुई थी उसमें किस मंत्रालय की झांकी ने जीता था प्रथम पुरस्कार? तो इसमें फर्स्ट प्राइज जीता था मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर ने। Next, Election Commission of India has collaborated with film maker Rajkumar Hirani for a short film to spread awareness about voting. What is the title of this short film? तो देखिए एक, एक तरीके से वोटिंग के बारे में अवेयरनेस को फैलाने के लिए एक शॉर्ट फिल्म बनाई थी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। उसके लिए उन्होंने राजकुमार हिरानी के साथ में कोलैबोरेशन किया था। इस शॉर्ट फिल्म का नाम क्या था? My vote my duty. Election commission जो है इंडिया का, इसकी स्थापना हुई थी 25 जनवरी 1950 को, इसलिए 25 जनवरी को हम मनाते हैं वोटर्स डे। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में और चीफ कौन है? Rajiv Kumar. Next question, Doctor Nitya Anand passed away recently at the age of 99. He was discovered dash. Doctor Nitya Anand जिनका भी निधन हुआ, इन्होंने क्या डिस्कवर किया था? इंडिया की पहली ओरल कॉन्ट्रसेप्टिव पिल जिसका नाम क्या है? सहेली। तो इसे डिस्कवर किया था डॉक्टर नित्य आनंद ने। Next question, Ahmed Abd bin Mubarak has been elected the new prime minister of which country? Ahmed Abd bin Mubarak ये फ्रेंड्स नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं येमेन देश के। येमेन की कैपिटल सना है, करेंसी है येमेनी रियल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state has organised the fourth edition of the annual orange festival 2024? किस राज्य ने एनुअल ऑरेंज फेस्टिवल 2024 के चौथे एडिशन का आयोजन किया है? तो इसे ऑर्गेनाइज किया है नागालैंड ने और इस बार 2024 की इसकी देखिए थीम रही है ऑर्गेनिक ऑरेंज। इस फेस्टिवल को इनॉग्रेट किया वहाँ की वुमेन रिसोर्स हॉर्टिकल्चर की मिनिस्टर सल होतुआनु क्रूज ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the Samalei temple project has been launched in which of the following states? Samalei जो मंदिर परियोजना है किस राज्य में शुरू की गई है? तो ये परियोजना शुरू हुई है उड़ीसा स्टेट में। सामलई का देखिए पूरा नाम है Samaleswari temple area management and local economic initiative. Next question है, who has become the first women to hold the rank of Subedar in the Indian army? भारतीय सेना में सूबेदार का पद पाने वाली पहली महिला कौन बन गई है? Right answer is Preeti Rajak. Next question है, telecom regulatory authority of India के नए चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं? हिंदी में इसे कहते हैं भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण और इसके नए अध्यक्ष कौन बने हैं? अनिल कुमार लाहोती। बात यहाँ पे करें ट्राई की तो इसकी देखिए स्थापना हुई थी 20 फरवरी 1997 में, हेडक्वार्टर्स का है न्यू दिल्ली में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। R M Veerappan passed away recently at the age of 97, who was he? So friends ये थे आर एम वीरप्पन। इनकी बात अगर करें ये कौन थे तो ये पॉलिटिशियन थे जिनका निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which bank has sign MOU with society for innovation and entrepreneurship and IIT Bombay? कौन सा बैंक है जिसने सिने और आईआईटी बॉम्बे के साथ पार्टनरशिप करी है? तो वो है फ्रेंड्स कैनरा बैंक। और ये पार्टनरशिप क्यों की गई है? तो इंडिया में जो स्टार्टअप्स हैं उनको एम्पावर करने के लिए। कैनरा बैंक की स्थापना हुई थी 1906 में, हेडक्वार्टर्स का बेंगलोर में है। नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन है विजय श्रीरंगन, एमडी सीईओ है के सत्यनारायण राजू और इसकी टैगलाइन है together we can. Next question है, यूएस इंडिया टैक्स फोरम ने अपने फोरम का नया हेड किसे नियुक्त किया है? तो फोरम का नया प्रमुख नियुक्त किया गया है किसे? तरुण बजाज को। अगला क्वेश्चन है, who is the author of the book जिसका टाइटल है यू कैन कोच? तो बुक का नाम याद रखेंगे यू कैन कोच और ये बुक किसने लिखी है? ऑथर है इसके सिद्धार्थ राजशेखर।
Who becomes first ever batter in IPL history to reach 7500 runs? IPL के इतिहास में देखिए 7000 रन तक पहुंचने वाले पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Maia Bouchier has won the ICC women's player of the month award for March 2024। She belongs to which country? So Maia Bouchier ने देखिए मार्च के लिए जीता ICC women's player of the month award और ये बिलोंग करती हैं कौन सी कंट्री से? इंग्लैंड से। मार्च के लिए ही बात करें men's player of the month award किसने जीता है? श्रीलंका के प्लेयर कामिंदु मेंडिस ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, John Swinney has take oath as a seventh first minister of which state? John Swinney बनी है देखिए अभी हाल ही में स्कॉटलैंड देश के सातवें प्रथम मंत्री के रूप में इन्होंने शपथ ली है। स्कॉटलैंड की कैपिटल है एडिनबर्ग और करेंसी क्या है? Pound sterling. इसके बाद अगला क्वेश्चन है, according to the global electricity review report what was the rank of India in the world in solar power production? सौर ऊर्जा के उत्पादन में बात करें भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तो भारत है विश्व में तीसरे नंबर पे। फर्स्ट और सेकंड प्लेस भी याद रखेंगे तो फर्स्ट नंबर पे है चाइना, सेकंड नंबर पे कौन सी कंट्री है? यूएसए। इसके बाद फ्रेंड्स आज की वीडियो का हमारा लास्ट एंड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या है? लार्सन एंड टर्बो कंपनी जो है इसके अभी प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट हुए हैं? लार्सन एंड टर्बो कंपनी के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है किसे? आर शंकर रमन को। तो फ्रेंड्स ये थे फ्रेंड्स हमारे पिछले पाँच महीनों के इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस। नाउ फ्रेंड्स आपसे हम टेस्ट क्वेश्चंस ले लेते हैं। इसी वीडियो में से ही हम आपके लिए दो क्वेश्चन उठा रहे हैं, इनको आपके एज अ टेस्ट हम आप लोगों से पूछ रहे हैं, तो इनके आंसर आप हमें कमेंट करके बताएं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या है, Whom did President Draupadi Murmu recently nominate to Rajya Sabha? हाल ही में देखिए हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने किसे राज्यसभा के लिए मनोनीत किया? और दूसरा क्वेश्चन है, मिलान नेवल एक्सरसाइज का कौन सा एडिशन हुआ है विशाखापट्टनम में? तो अब आप इनके आंसर हमें कहाँ बताएंगे फ्रेंड्स? कमेंट करके इनके आंसर हमें बताएं। और इसी के साथ इस सेशन को फ्रेंड्स यहाँ पे एंड करते हैं। फ्रेंड्स अगर आप हमारी eBOOK को बाय करना चाहते हैं जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट करें। वेबसाइट का जो लिंक है वो कहाँ मिलेगा? डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, तो एक बार जाके आप लोग ज़रूर चेक करें। तो ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में आप लोगों से हम फिर मिलेंगे और जो भी इंपॉर्टेंट क्लासेस होंगी आपके एग्ज़ाम के लिए वो हम आपके लिए लेके आते रहेंगे। Thank you so much for watching this video.